Hello student, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम क्लास टेंथ की मैथ्स का जो एट चैप्टर है ट्रिग्नोमेट्री, उसके वन मार्क्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे जो कि बोर्ड एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन हमारा है, if sine A is equal to one by two then the value of cot A. तो हमें यहाँ पर साइन ए दे रखा है वन बाई टू है, तो हमें कॉट ए की वैल्यू बतानी है क्या होगी, ठीक है। तो इसके लिए हम एक राइट एंगल ट्रायंगल ड्रॉ कर लेते हैं पहले, ठीक है। तो ये हमारा एक राइट एंगल ट्रायंगल हो गया ए, इसको हम ले लेते हैं ए, ये हमारा बी और ये हमारा सी हो गया, ठीक है। और एंगल हमारा ए है, ठीक है, तो ये हमारा थीटा हो गया। अब यहाँ बोला साइन ए है वन बाई टू, तो साइन जो है वो किसका रेशो होता है, वो होता है परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस का रेशो, ठीक है। तो अगर इसको मैं कंपेयर करूँ वन बाई टू से, तो पी हमारा वन हो गया, हाइपोटेनस टू हो गया। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, बेस निकालेंगे, ठीक है। तो बेस निकालने के लिए अगर मैं पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करूँ तो क्या होता है, बेस का स्क्वायर इक्वल टू होता है हाइपोटेनस का स्क्वायर माइनस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। तो ये हमारा टू है, तो टू का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, तो फोर माइनस वन थ्री हो जाएगा। तो बी हमारा क्या आएगा, अंडर रूट थ्री आएगा, ये अंडर रूट थ्री हो गया, ठीक है। हमें निकालना क्या है, कॉट ए। कॉट जो है वो किसका रेशो होता है, वो होता है बेस और परपेंडिकुलर का। तो बेस हमारे पास यहाँ पर रूट थ्री है और परपेंडिकुलर हमारे पास वन है, तो रूट थ्री इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है यहाँ पर बोला है कि sine theta minus cos theta is equal to zero है, तो हमें वैल्यू निकालनी है sine four theta plus cos की पावर फोर थीटा की, इसकी वैल्यू हमें बतानी है क्या होगी, ठीक है। तो देखिए ये हमें गिवन है, तो इसको मैं थोड़ा सिंप्लीफाई करूँ, sine theta is equal to cos theta. अब अगर मैं डिवाइडिंग बोथ साइड कॉस से कर दूँ तो हमारा ये हो जाएगा साइन थीटा अपॉन में cos theta is equal to one. Sine और कॉस, साइन अपॉन में कॉस हमारा टेन होता है, तो टेन थीटा जो आ रहा है इक्वल टू वन आ रहा है, ठीक है। अब sine theta equal to one है तो किस एंगल पे टेन की वैल्यू वन होती है, फोर्टी फाइव डिग्री पे, ठीक है। फोर्टी फाइव डिग्री पे वन होती है, तो हमारे, हमें ये पता लग गया कि जो थीटा है उसकी वैल्यू क्या है, पैंतालीस है। तो हमें जिसकी वैल्यू निकालनी है वहाँ पर थीटा की वैल्यू पैंतालीस पुट कर देते, तो sine four forty five plus cos forty five degree इसकी पावर फोर है, तो साइन पैंतालीस कितना होता है, वन बाय रूट टू होता है, इसकी power four plus cos one forty five भी हमारा रूट टू होता है, इसकी पावर भी फोर, तो वन की पावर फोर वन और ये रूट टू की पावर फोर है, तो ये कितना हो जाएगा हमारा, ये चार आएगा और ये भी चार आएगा, तो दो बट्टे चार, तो आंसर आ गया one by two, option number third.
अगला है हमारे पास टू टेन थर्टी अपॉन में one plus tan square thirty degrees की वैल्यू बतानी है। तो टेन थर्टी डिग्री की वैल्यू जो होती है वन बाय रूट थ्री होती है, ठीक है। तो ये वैल्यू हम यहाँ पर पुट करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, ये आएगा two into one by root three, denominator में वन प्लस थर्टी है तो वन बाय रूट थ्री का स्क्वायर, तो ये तो हो गया टू अपॉन में रूट थ्री और नीचे आएगा one plus one by three आएगा क्योंकि रूट से स्क्वायर हट जाएगा। तो यहाँ क्या बचेगा टू बाय रूट थ्री, ऊपर का सेम रखा, एलसीएम लेंगे तो ये फोर बाय थ्री आएगा, तो two by root three into इधर आके रेसिप्रोकल हो जाएगा थ्री बाय फोर हो जाएगा, ठीक है, थ्री बाय फोर हो जाएगा। अब हमें करना क्या है, इसको सिंप्लीफाई करना है, ये वन ये टू, रूट थ्री से कैंसिल करेंगे तो ऊपर रूट थ्री बचा है, ठीक है। तो इस पूरे को सॉल्व करने के बाद जो आ रहा है हमारे पास रूट थ्री बाय टू आ रहा है, ठीक है, रूट थ्री बाय टू आ रहा है। अब रूट थ्री बाय टू किसकी वैल्यू होती है, साइन सिक्सटी की जो वैल्यू है वो हमारी रूट थ्री बाय टू होती है, तो यही हमारा इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। फोर्थ है हमारे पास साइन थीटा दे रखा है ए अपॉन में बी, तो हमें बताना है कॉस थीटा क्या होगा। तो इसके लिए हम एक ट्राइंगल ड्रॉ कर लेते हैं, राइट एंगल ट्राइंगल, ठीक है, ए बी सी, हमने ले लिया कि थीटा हमारा सी पर है, ठीक है। तो हमारे पास जो साइन थीटा है, साइन थीटा दे रखा है ए अपॉन में बी, ये होता है परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनस, तो परपेंडिकुलर ए हो गया तो हाइपोटेनस क्या हो गया, बी हो गया। तो हमारे पास जो बेस है, तो बेस कैसे निकालते हैं, परपेंडिकुलर हाइपोटेनस का स्क्वायर माइनस बेस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, तो A square B square minus A square हमारा क्या आएगा, बेस आ जाएगा। हमें निकालना क्या है, कॉस थीटा, कॉस होता है बेस अपॉन में हाइपोटेनस, तो बेस हमारा है root B square minus A square upon में हाइपोटेनस क्या है, बी है, ठीक है। तो ये हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट हमारे पास है, यहाँ पर बोला है इस वैल्यू बतानी है इस पूरे एक्सप्रेशन की, तो इसके लिए हमें कुछ फॉर्मूले याद होने चाहिए, जैसे कि साइन 90 माइनस थीटा हमारा क्या होता है, कॉस थीटा, ठीक है, sine 90 minus theta equal to cos theta, और cos 90 minus theta is equal to sine theta, ठीक है। अभी ये दोनों अप्लाई हो रहे हैं तो सिर्फ हम ये दोनों रखते हैं। अब देखिए यहाँ पर sine square twenty two, sine square twenty two degree है और साइन स्क्वायर सिक्सटी एट डिग्री है, दोनों में से किसी भी एक को चेंज कर लेते हैं। कैसे करेंगे, अगर मैं साइन साइन 90 माइनस ट्वेंटी टू करूँ तो ये हमारा किसके इक्वल हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा कॉस 22 डिग्री के, ठीक है। और इसका मतलब हो गया साइन 68 इक्वल लिख सकते हैं हम कॉस 22 के, लिख सकते हैं। तो यहाँ पर अगर मैं चेंज करूँ ऊपर तो हमारे पास ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारा sine square 22 degree plus इसकी जगह मैं लिख सकता हूँ कॉस 22 लिख सकता हूँ, तो ये हो जाएगा हमारा कॉस स्क्वायर 22। ऐसे ही डिनोमिनेटर में, तो यहाँ पर डिनोमिनेटर में भी मैं क्या करूँगा, कॉस 22 की जगह मैं साइन 68 लिख सकता हूँ, तो ये हो जाएगा sine square 68 degree plus cos square 68 degree, ठीक है। अब प्लस में है साइन स्क्वायर 63 डिग्री है प्लस अब कॉस 63 और साइन 63 है। अगर मैं साइन 63 को चेंज करूँ तो इसकी जगह मैं लिखना चाहूँ तो लिख सकता हूँ मैं कॉस 63, सेम आइडेंटिटी अप्लाई करेंगे तो, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा कॉस 63 पहले से ही और दोबारा आएगा तो कॉस स्क्वायर 63 आ जाएगा, ठीक है। अब हमें एक आइडेंटिटी पता है कि sine square theta plus cos square theta जो है वो इक्वल टू वन होता है। तो यहाँ पर एंगल ऊपर भी सेम है, यहाँ भी सेम है और यहाँ पर भी सेम है, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा one upon one plus one, इस पूरी की वैल्यू भी 1 होगी। तो दोनों को ऐड करेंगे तो 2 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, इफ कॉस ब्रैकेट में alpha plus beta equal to zero है, तो कॉस अल्फ़ा प्लस बीटा जो है वो ज़ीरो है, तो हमें साइन अल्फ़ा माइनस बीटा की वैल्यू बतानी है क्या होगी, ठीक है। अगर इसको रिड्यूस करेंगे तो, तो देखिए यहाँ पर जो है कॉस की वैल्यू ज़ीरो कब होती है, 90 डिग्री पे होती है। कॉस 90 डिग्री जो है वो हमारा ज़ीरो होता है, ठीक है। तो हमारा जो अल्फ़ा प्लस बीटा है वो 90 डिग्री के इक्वल हो गया है, ठीक है। हमें क्या बोला है, हमें वैल्यू निकालनी है साइन अल्फ़ा माइनस बीटा की, ठीक है। तो अल्फ़ा प्लस बीटा 90 है, तो यहाँ पर अगर मैं अल्फ़ा की वैल्यू निकालूँ तो 90 माइनस बीटा हो जाएगा, ठीक है। हमें वैल्यू निकालनी है किसकी, साइन अल्फ़ा माइनस बीटा की। तो यहाँ पर अल्फ़ा की जगह मैं ये वैल्यू पुट कर सकता हूँ, तो sine 90 minus beta minus beta, तो ये क्या हो जाएगा साइन 90 माइनस टू बीटा हो गया। तो हमारे पास आइडेंटिटी होती है साइन 90 माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा, तो कॉस थीटा की जगह आएगा हमारा टू बीटा, तो कॉस टू बीटा इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है हमारे पास यहाँ पर साइन अल्फ़ा एक बटे दो है, कॉस बीटा एक बटे दो है, तो हमें वैल्यू बतानी है अल्फ़ा प्लस बीटा की। तो देखिए साइन अल्फ़ा एक बटे दो है, तो एक बटे दो जो वैल्यू है वो किस पे होती है, साइन तीस डिग्री पे होती है, ठीक है। तो हमें इससे पता लगा कि जो अल्फ़ा है वो तीस डिग्री होगा, ठीक है। ऐसे ही कॉस बीटा जो है एक बटे दो है, तो कॉस की वैल्यू एक बटे दो साठ डिग्री पे होती है, तो बीटा जो आ गया हमारा साठ डिग्री आ गया। हमें निकालना है अल्फ़ा प्लस बीटा, तो दोनों को ऐड करेंगे तीस और साठ हमारा कितना आ जाएगा नब्बे डिग्री। ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है cos nine alpha is equal to sine alpha, ठीक है। तो हमें वैल्यू बतानी है टेन फाइव अल्फ़ा की। तो देखिए कॉस नाइन अल्फ़ा इक्वल है साइन अल्फ़ा के, ठीक है। तो हमें एक आइडेंटिटी पता है कि जो कॉस नाइन्टी माइनस थीटा है वो इक्वल होता है साइन थीटा के, ठीक है। तो यहाँ पर हम आइडेंटिटी अप्लाई करेंगे तो cos nine alpha equal to हो जाएगा कॉस नाइन्टी माइनस अल्फ़ा के। अब दोनों साइड कॉस हो गया तो एंगल भी सेम होगा, तो nine alpha equal to ninety minus alpha, तो ये हो गया टेन अल्फ़ा इक्वल टू नाइन्टी। तो अल्फ़ा की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई है, अल्फ़ा की वैल्यू नाइन आ गई है। हमें निकालना है टेन फाइव अल्फ़ा, तो इंटू नाइन करेंगे तो ten forty five, ten forty five होता है हमारा वन, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है sine forty five degree plus theta minus cos forty five degree minus theta, तो बताना ये किसके इक्वल होगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं इन दोनों में से किसी भी एक को चेंज करूँ, ठीक है, तो यहाँ पर है हमारे पास cos forty five degree minus theta, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ साइन नाइन्टी माइनस थीटा की जगह ये पूरा आ जाएगा पैंतालीस माइनस थीटा, ठीक है। इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करूँ तो sine ninety minus forty five plus theta हो जाएगा और ये हो जाएगा साइन फोर्टी फाइव प्लस थीटा के इक्वल। तो ये जो कॉस पैंतालीस माइनस थीटा है वो साइन पैंतालीस प्लस थीटा के इक्वल है, तो यहाँ पर sine forty five plus theta minus इस पूरे को कॉस फोर्टी फाइव माइनस थीटा को मैं साइन फोर्टी फाइव प्लस थीटा लिख सकता हूँ, क्योंकि दोनों इक्वल है तो ये कैंसिल होकर ज़ीरो के इक्वल आएगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला है हमारे पास, यहाँ पर हमें इसकी वैल्यू बतानी है, तो टेन हमारा वन डिग्री इंटू टेन टू डिग्री, ऐसी टेन थ्री डिग्री करते हुए टेन एटी नाइन डिग्री तक चल रहा है, ठीक है। तो हमें बताना है इस पूरे की वैल्यू क्या होगी। अब इसके लिए हम क्या करेंगे, देखिए आपको एक आइडेंटिटी पता होनी चाहिए, जैसे कि टेन नाइन्टी माइनस थीटा जो है हमारा कॉट थीटा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम वो देखेंगे एंगल जिनका सम नब्बे बन रहा है, तो वन डिग्री और एटी नाइन डिग्री, तो इन दोनों में अप्लाई हो जाएगा। तो अगर इसमें मैं अप्लाई करूँ तो इसकी वैल्यू जो आएगी कॉट वन डिग्री आएगी, ठीक है। तो इनको टेन one degree into cot one degree लिख सकते हैं। ऐसे ही अगर मैं करूँ टेन टू डिग्री को 88 के साथ तो वहाँ पर, अ, कॉट टू आएगा, ठीक है। तो tan two degree into cot two degree, ऐसे करते हुए अगर हम सब में चलें, ठीक है, तो हमारा वन ही आता रहेगा। और हमारे पास जो है टेन, टेन थीटा जो होता है वन बाय कॉट थीटा के इक्वल होता है, ठीक है, एक दूसरे का रेसिप्रोकल होता है। तो ये हो जाएगा tan one degree into one by tan one degree into tan two degree into one by tan two degree. ऐसे करते हुए चलेंगे तो हमारा पूरा सॉल्व करके आंसर जो आएगा वो वन ही आएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हमें इसकी वैल्यू बतानी है। तो टेन फोर्टी फाइव जो होता है वो वन होता है, ठीक है, वन होता है। तो यहाँ पर वन माइनस वन का स्क्वायर अपॉन में वन प्लस वन का स्क्वायर, तो ये ऊपर तो ज़ीरो आ रहा है, ज़ीरो अपॉन टू हमारा ज़ीरो होता है, आंसर डी हो जाएगा इसका ज़ीरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर four tan theta equal to three है, तो four tan theta is equal to three है, तो टेन थीटा की वैल्यू अगर मैं निकालूँ तो थ्री बाई फोर हो जाएगी, ठीक है। हमें वैल्यू निकालनी है four sine theta minus cos theta upon में four sine theta plus cos theta. तो हम क्या करेंगे, न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर दोनों को ही मैं कॉस से डिवाइड कर देता हूँ, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमारे पास जो है sine theta, sine theta upon में कॉस थीटा, साइन थीटा और कॉस थीटा हमारा टेन थीटा होता है, ठीक है। तो सबको टेन में चेंज कर लेते हैं, तो फोर साइन थीटा अपॉन में cos theta minus cos theta upon में कॉस थीटा हो जाएगा। ऐसे ही डिनोमिनेटर वाले को करेंगे तो फोर साइन थीटा अपॉन में cos theta plus cos theta upon में कॉस थीटा, ठीक है। तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो फोर ये टेन थीटा हो जाएगा, माइनस वन कैंसिल करके वन आएगा। ऐसे डिनोमिनेटर में four tan theta plus one, तो इसमें वैल्यू पुट करेंगे थ्री बाई फोर, तो four into three by four minus one, four into three by four plus one, four से फोर कैंसिल, तो ऊपर टू बाई फोर आगे नीचे, तो ये वन बाई टू इसकी वैल्यू होगी। नेक्स्ट है हमारे पास, यहाँ बोला है sine A plus cos square equal to one है, तो sine A plus sine square A इसकी वैल्यू वन दे रखी है, ठीक है। हमें वैल्यू किसकी निकालनी है, cos square A plus cos की पावर फोर ए की। तो यहाँ पर अगर मैं करूँ साइन ए की वैल्यू निकालूँ तो ये हो जाएगा one minus sine square A, ठीक है। हमारे पास आइडेंटिटी होती है sine square A plus cos square A equal to one ये होती है, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं लिखना चाहूँ तो कॉस स्क्वायर ए को लिखना सकते हैं one minus sine square A के इक्वल, तो साइन ए जो है हमारा क्या आ जाएगा, कॉस स्क्वायर ए के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। तो यानी कि हम कॉस स्क्वायर की जगह हम साइन ए लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हमारे पास वैल्यू, यहाँ पर जो वैल्यू है कॉस स्क्वायर ए प्लस, यहाँ पर अगर कॉस की पावर फोर है तो कॉस स्क्वायर ए इसका होल स्क्वायर हम ऐसे करके लिख सकते हैं, और कॉस स्क्वायर ए प्लस इसकी वैल्यू है साइन ए के इक्वल, तो यहाँ मैं साइन ए लिख सकता हूँ इसका होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा cos square A plus sine square A, और ये किसके इक्वल है, अभी हमने आइडेंटिटी लिखी थी, ये किसके इक्वल आएगा हमारा वन के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर पहला इसका करेक्ट आंसर हो गया है। अगला क्वेश्चन है, हमें इसकी वैल्यू बतानी है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको टेन थर्टी की वैल्यू पता होनी चाहिए जो कि होती है वन बाय रूट थ्री, तो यहाँ पर वैल्यू पुट कर देंगे two into one by root three upon में one minus one by root three का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये टू बाय रूट थ्री ये हो जाएगा one minus one by three, तो यहाँ करेंगे two by root three upon में एलसीएम लेंगे तो ये कितना हो जाएगा दो बटे तीन, ठीक है। तो इसको सॉल्व करेंगे दो बटे रूट तीन गुना तीन बटे दो से कैंसिल करा, और रूट से कैंसिल करेंगे तो ऊपर रूट थ्री बचेगा, तो रूट थ्री इसका आंसर है। और रूट थ्री किसकी वैल्यू होती है, टेन सिक्सटी की वैल्यू होती है, ठीक है। तो ये थे हमारे चैप्टर एट के वन मार्क्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.